महा शिवरात्री के इस पावन अवसर पर फराली रेसिपी तो बनती है सो मेरे गर पे जो फराल बनता है राजगरा पूरी और मेरी मॉम के स्टाइल की सुखी भाजी यानि की आलू की सबजी और उसके साथ श्रीखन फोर मेंकिंग राजेगरा पूरी, राजेगरा का आटा लेना है, उसमें थोड़ा सा फराली नमक जो आता है वो डालेंगे और उबले हुए आलू डालेंगे, आप इसके जगा शकरकन भी डाल सकते हैं, आलू या शकरकन डालने से पूरी बहुती सॉफ्ट बनती है और उपर थोड़ा सा ओईल डालके डोको ग्रीस करके उसको रेस्ट करने रखतेंगे अभी आलो की भाजी बनाने के लिए एक कड़ाई में ओईल लेना है उसमें थोड़ा सा साबू जीरा डालेंगे कड़ी पत्ता बारिक कटी हुई हरी मिर्च अद्रग अद्रग आप चाहो तो अवाइट भी कर सकते हो अभी इसमें उग्रेवे आलो डालेंगे अभी डालेंगे इसमें रोस्किवी मूंफली जिसको कोर्सली ग्राइंड कर लिया है और पराली नम्ट कर लिया है स्वादा नुसार थोड़ी सी चिनी यानी की शक्कर जीरा पावदर और लेमन स्क्वीज करना है और फुल्म फ्लेम में ये भाजी को टॉस करना है बहुत ही जल्दी बन जाती है भाजी अब इसमें डालेंगे बारी कटी हुए धनिया और उसको 10-15 मिनिट तक धीमी आच में पकने देंगे आप देख सकते है कि भाजी बहुत ही अच्छे से कुख हो गई है मैं आप टिस्ट दे रही हूं मैं इसमें धुंगार दे रही हूं इसमें दुंगार दे रही हूं सिनमन anne को और की का इसमें अवाजी डालेंगे वाजा है अज़। यह ज़्य को आप आप दे अभी पूरी बनाने के लिए एक छोटी सी लुई लेंगे और अच्छे से पूरी को बेल लेंगे और अच्छे से पूरी को फ्राइ करते हैं तो उसको बहुत ही हाई फ्राइ करना है तो ही पूरी बहुत अच्छे से पफप होगी और अच्छे से फुनेगी तो बस मेरी पूरी भी तयार है अलुकी भाजी तयार है जिसको मैंने दुंगार दिया है और मेरे घर पे ये शीखन के साथ सौफ होता है तो अगर आपको शीखन के रेसिपी देखने हैं यू आप तो वाच आउट माइन एक्स्ट वीडियो और हाँ मेरी चानल को लाइक सब्सक्राइब करना मत बूलना फो और हाँ माइन एक दो आपको बार आपको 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 बूलना